लास्ट व्लॉग में मैंने आपसे कहा था कि हमारे स्कूल में कुछ फंक्शन्स वगारा होने वाले कुछ प्रोग्राम अरेंज हो रहा है तो इस वज़े से बहुत सारी प्रिपरेशन चल रही थी मैंने आप लोग को पहली बता दिये था अगर आपने वह व्लॉग नहीं दे तो बस वही तैयारियों चल रही थी सो हमारे चीफ गेस्ट गेस्ट ऑफ ऑनर और स्टूडेंस जो कि हमारे स्पेशल गेस्ट है विद देर पेरेंट्स वो सब कोई आ चुके है और यहां पर बहुत सारी चीजों की इंतिजाम की गई है लाइक फूड स्टॉल्स और तो ब्यूटिफुल से वेलकम सौंग के बाद यहां तिलक सर्मेनी हो रहा था और तेन केक कटिंग और उसके बाद होने वाला है इनागरेशन फूड स्टॉल्स का जिसके लिए बच्चे बहुत जादा एक्साइट है तो अभी यहां केक कटिंग हो रहा है और बस इसके बा और पावभाजी वाले फूड स्टॉल में इनागरेशन का इंतिजाम किया गया था तो बस यहां भी इनागरेशन हो रहा है दो पावभाजी गया था रहा है तो बस अभी हमने थोड़ा सा ग्राउंड घूमा और घूम फिरने के बाद हमने सुचा चलो आप थोड़ी पेट पुजा की जाए तो हम आ गया है फूड इस्टॉल के तरफ और सबसे पहली चीज़ जो हम ट्राई करने वाले है वो है चाट आलू टिक की चाट मुझे बहुत जादा पसंद आया था यह बहुत जादा टेस्टी था और बहुत पॉपर तरिके से भाईया ने बनाया था और अब हम आ गया है छोले बटोरे वाले स्टॉल के पास यहां न बेलग से बीड़ एक और टोकन के लिए जहां से जिसको और जादा टोकन लेने हो वहां से खरीच सकते थे तो बस और वह आलू टी की चाट कहने के बाद जस्ट बगल में ही यहां गुलगपप और पाप्री का स्टॉल लगा था तो हम बस गुलगपप देखे और चले आए बहुत जादा यम था और फिर हम पाप्री खाए और बस और भी बहुत सारी चीजें हम खाए बट अनफॉर्चनेटली मैं रिकॉर्ड करना भूल गई अगर मैं आपको बताऊ तो 15 तो 17 इस टॉल सप्रॉक्स लगे वे थे मुझे तो उस दिन बहुत ही जादा मज़ा आया आपको वीडियो देखने में कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और अगर चैनल पर न्यू है दिन फ्लीज डू लाइक शेर एंड सब्सक्राइब टू मैं चैनल मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में चिल दिन बाई टेक क्या